ज़रूर मिल जाएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सो गाइस लास्ट वीडियो के अंदर हमने डिस्कस किया था अबाउट एंड्रोशियम यानी कि जो मेल पार्ट होता है एक प्लांट का, एक फ्लावर का, उसके बारे में बात की थी। ओके नाउ इस वीडियो के अंदर हम प्रॉपरली पूरी वीडियो डेडिकेटेड होने वाली है फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को, जिसका नाम होता है गाइनोशियम। क्या नाम होता है? गाइनोशियम। अब देखो जो गाइनोशियम है it is the female reproductive part ये नोट्स आप चाहो तो लिख भी सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट है। So gynoecium is the female reproductive part of the flower यानी कि जो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है फ्लावर का, उसे हम गाइनोशियम कहते हैं। और वो किसका बना हुआ होता है? वो बना हुआ होता है एक या एक से ज़्यादा कार्पल पिस्टल या मेगास्पोरोफिल का। आप पूछोगे ये तीन नाम कैसे हैं? आप गाइनोशियम की यूनिट को, ठीक है, गाइनोशियम की यूनिट को कार्पल भी कह सकते हो, पिस्टल भी कह सकते हो और मेगास्पोरोफिल भी कह सकते हो। ओके नाउ ये जो आपका कार्पल होता है, मैं इसको यहाँ पे कार्पल बोलना चाहूँगी। अब ये कार्पल जो है, इस कार्पल के पास होते हैं तीन इंपॉर्टेंट पार्ट्स। लिखा हुआ है a carpel consist of three parts. ठीक है, पहला स्टिग्मा जो कि क्या करता है, पोलन ग्रेन्स को रिसीव करता है। जब कभी पोलन ग्रेन आता है, मींस जब वो एंथर से पोलन ग्रेन आता है और फीमेल पार्ट तक पहुँचता है, तो अब उसकी मंजिल क्या है, फीमेल पार्ट तक तो पहुँच गया, लेकिन जो हमारा गाइनोशियम है वो दिखने में कुछ ऐसा लगता है। ठीक है, ये एक फ्लैट सरफेस होता है, उसके बाद एक ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर होता है और लास्ट में ऐसा फूला हुआ स्ट्रक्चर होता है। ये जो स्ट्रक्चर है इसे बोलते हैं ओवरी। सबके बारे में बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन अभी डायग्राम समझते हैं। ये जो आपका ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर था इसे बोलते हैं स्टाइल, ठीक है, जो और इस ऊपर वाले को बोलते हैं स्टिग्मा, ठीक है, जो क्या करता है, it is a receptive, ये रिसीव करेगा किसको, पोलन ग्रेन को। पोलन ग्रेन कहाँ आते हैं, सीधा स्टिग्मा पे ही आते हैं, और स्टिग्मा से जब स्टिग्मा उसे रिसीव कर लेता है तो वो स्टाइल से होते हुए कहाँ चले जाएँगे, ओवरी के अंदर चले जाते हैं, जहाँ पे क्या है, ओव्यूल है। ओवरी के अंदर क्या है, ओव्यूल है। ओव्यूल में ही तो होगा फर्टाइल पोर्शन कौन सा होता है, आ, उसका कार्पल का फर्टाइल पोर्शन होता है जहाँ पे ऑलरेडी फर्टिलाइजेशन होगी। ठीक है, पोलन ग्रेन का काम था आना, वो आ चुके हैं। फिर पोलन ग्रेन में जनरेट होता है क्या, पोलन ट्यूब, और वो पोलन ट्यूब होता हुआ कहाँ जाता है, इस स्टाइल से होता हुआ ओव्यूल तक पहुँच जाता है, और यहाँ पे होती है fertilization between the pollen grain and the ovule. Clear है मेरी बात बिल्कुल? तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि सबसे ऊपर वाला पोर्शन जो किसको रिसीव करेगा, जो पोलन ग्रेन को रिसीव करेगा, वो क्या होता है, वो स्टिग्मा होता है। मिडल पोर्शन जो पोलन ट्यूब को कहाँ पहुंचाता है, ओव्यूल तक पहुंचाता है, उसे बोलते हैं स्टाइल। और जो सबसे लोअर पोर्शन होता है जिसके पास ओव्यूल होगा, जहां पे फर्टिलाइजेशन होगी, उसे बोलते हैं ओवरी। क्लियर बिल्कुल? अब ये स्टिग्मा पे जब पोलन ग्रेन आते हैं तो ये स्टिग्मा पे देखो, अगर मैं कोई चीज ऐसी बना दूं तो क्या इस पे कोई चीज टिक पाएगी? नहीं, लेकिन अगर कोई प्लेट जैसा स्ट्रक्चर है तो उस पर तो कोई भी चीज आसानी से आके चिपक जाएगी और वहीं पे टिक जाएगी, राइट। तो क्योंकि इसका जो स्ट्रक्चर है वो प्लेट के समान होता है, इसलिए यहाँ पर पोलन ग्रेन जो है वो टिक सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं, कि इन तीनों के बारे में क्या लिखा हुआ है। So ovary is the enlarged basal part. Ovary जो है बेसल यानी कि बेस वाला पार्ट होता है और बड़ा पार्ट होता है कुछ ऐसा, ठीक है। On which lies the elongated tube, जिसके ऊपर एक इलोंगेटेड ट्यूब होता है जिसको हम स्टाइल बोलते हैं। क्लियर है? और ये स्टाइल जो है ये कनेक्ट करता है इस ओवरी को इस स्टिग्मा के साथ। किसके साथ? स्टिग्मा के साथ। क्लियर है मेरी बात? तो तीनों पार्ट समझ में आ गए, ये स्टिग्मा, ये स्टाइल, ये ovary. Now the stigma is usually at the tip of the style. देखो ये टिप है स्टाइल की और यहीं पे आपका स्टिग्मा प्रेजेंट है और ये एक रिसेप्टिव सरफेस होता है ताकि पोलन ग्रेन आकर इस पर क्या हो सके, टिक सके। ये एक ऐसा सरफेस होता है जो पोलन ग्रेन को रिसीव करता है। क्लियर है बिल्कुल। Now each ovary have one और मोर ओव्यूल्स। अब देखो मैंने आपसे क्या कहा था, ओवरी के पास होगा ओव्यूल, जिसके बारे में आगे पढ़ेंगे, लेकिन आपको स्ट्रक्चर पहले जानना होगा, ठीक है। सो हर एक ओवरी के पास या तो एक ओव्यूल हो सकता है या फिर एक से ज्यादा भी ओव्यूल हो सकते हैं, ठीक है। जो कैसे होते हैं, which is attached to a flattened cushion like placenta. अब आप मुझसे पूछोगे कि मैम इसका मतलब क्या हुआ, ये ओवरी है, ये ओवरी है, यहाँ पर इस तरीके के कुछ स्ट्रक्चर्स होते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, प्लासेंटा, और इससे आपके अटैच होते हैं क्या, ओव्यूल्स। अब अगर ये एक होगा तो क्या होगा, यहाँ पर when more than one carpel is present, अगर एक से ज्यादा कार्पल प्रेजेंट है तो ये क्या हो जाएगा, तो ये एपोकार्पस कंडीशन हो जाएगी, ठीक है। दे मे बी फ्री, अगर वो फ्री होंगे, देखो मेरी बात सुनना, ये आपका क्या हुआ, ये आपका कार्पल हो गया जिसके अंदर तीनों पार्ट आएंगे, स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी, ठीक है। अगर ये एक से ज्यादा प्रेजेंट है, ठीक है, और ये फ्यूज नहीं है आपस में, फ्यूज नहीं है तो होगा एपोकार्पस कंडीशन, जैसे कि आपको लोटस में देखने को मिलता है। लोटस में कैसे देखने को मिलता है, हर एक चीज अलग-अलग देखने को मिलती है, रोज में भी हर एक पंखुड़ी वगैरह सब अलग-अलग होते हैं। क्लियर है बिल्कुल। Now they are termed as syncarpous. अब एपोकार्पस तो पता चल गया कि जब एक से ज्यादा कार्पल प्रेजेंट होगा और वो फ्यूज नहीं होंगे तो वो होता है एपोकार्पस। अब सिनकार्पस क्या होता है, सिनकार्पस में क्या होता है कि एक से ज्यादा कार्पल प्रेजेंट तो हैं लेकिन वो फ्यूज हैं, क्या है, आपस में फ्यूज्ड है, जैसे कि आपको मस्टर्ड में देखने को मिलता है, टमाटो में देखने को मिलता है। क्लियर है बिल्कुल। अब फर्टिलाइजेशन जब हो जाएगी, the ovule develop into seed. Ovule क्या है, वो सीड में डेवलप हो जाता है और ओवरी मेच्योर हो जाती है किसमें, फ्रूट में, ठीक है। तो चलिए अब एनसीईआरटी की तरफ देख लेते हैं ताकि आप लोगों को जो चीजें हैं वो इजीली समझ में आ जाए, ठीक है। ओके, चलिए, the gynoecium represent the female reproductive part. Gynoecium जो है वो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को यहाँ पर क्या करता है, रिजेंबल करता है। क्लियर है बिल्कुल। The gynoecium में consist of a single pistil. अगर सिंगल कार्पल होगा, देखो मोनोकार्पलरी वर्ड यूज किया गया नहीं किया गया, मोनो मतलब सिंगल, कार्पलरी मतलब कार्पल। अगर सिंगल कार्पल होगा तो उसे हम कहते हैं मोनोकार्पलरी कंडीशन, ठीक है। अगर एक से ज्यादा कार्पल होंगे। क्या बताया था मैंने? कार्पल, पिस्टल और मेगास्पोरोफिल, तीनों वर्ड एक ही चीज के लिए यूज किए जाते हैं, ठीक है। आप तीनों में से कोई भी वर्ड यूज कर सकते हो। एनसीईआरटी में पिस्टल यूज किया हुआ है, आप चाहो तो कार्पल यूज कर सकते हो। क्यों? बिकॉज जो वर्ड है वो कार्पल से रिलेटेड है। मोनो कार्पलरी, मोनो मतलब सिंगल, कार्पलरी मतलब कार्पल, तो सिंगल कार्पल होता है उसे बोलते हैं मोनोकार्पलरी। <clears throat> और अगर एक से ज्यादा क्या है, पिस्टल है या एक से ज्यादा कार्पल है तो उसे बोलेंगे मल्टी। मल्टी मतलब बहुत सारे, कार्पल मतलब कार्पल, तो बहुत सारे जब कार्पल है तो उस कंडीशन को बोलते हैं मल्टी कार्पलरी। उसके बाद जब when there are more than one the pistil may be fused, अगर एक से ज्यादा क्या होगा, एक से ज्यादा आपके पास कार्पल है, फ्लावर के पास मल्टी कार्पलरी कंडीशन है, यानी कि वहां पर एक से ज्यादा कार्पल है और वो कार्पल आपस में फ्यूज्ड है, क्या है, आपस में फ्यूज्ड है, तो उसे बोलेंगे सिनकार्पस, ठीक है, क्या बोलेंगे, सिनकार्पस। लेकिन अगर एक से ज्यादा कार्पल प्रेजेंट है और वो आपस में फ्यूज नहीं है तो कैसे हो जाएंगे, एपोकार्पस। क्या एपोकार्पस और सिनकार्पस के बीच में डिफरेंस समझ में आया? आया ना? चलिए, each pistil has three part, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि हर एक पिस्टल के पास तीन पार्ट्स होते हैं। पहला होता है स्टिग्मा जो ऊपर वाला पार्ट होता है, देन होता है स्टाइल जो ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है, देन लास्ट में होता है थोड़ा थ-, आ, क्या फूला हुआ स्ट्रक्चर जहां पर ओव्यूल प्रेजेंट होगा, उसे हम ओवरी कहते हैं, ठीक है। चलिए तीनों के बारे में जानते हैं। The stigma serves a landing platform for pollen grain. Stigma का क्या फंक्शन होता है, वो एक लैंडिंग प्लेटफॉर्म होता है किसका, पोलन ग्रेन का। पोलन ग्रेन आ तो गए किसी भी तरीके से पॉलिनेट करके, लेकिन वो किसके ऊपर टिकेंगे, कार्पल के किस पार्ट के ऊपर टिकेंगे, वो टिकेंगे किसके ऊपर, स्टिग्मा के ऊपर, क्योंकि वो एक प्लेट लाइक स्ट्रक्चर है। उसके बाद इस स्टिग्मा को ओवरी से कौन कनेक्ट करेगा, क्योंकि पोलन ग्रेन का ओव्यूल, आ, ओव्यूल के साथ फर्टिलाइज होना जरूरी है, ठीक है। किसके साथ जाना जरूरी है, एग के साथ जाना जरूरी है, और उसके लिए उसे कहाँ पहुंचना होगा, उसके लिए उसको पहुंचना होगा ओवरी में। क्लियर है बिल्कुल। तो यहां पर स्टिग्मा से ओवरी तक उसको पॉलन को यानी कि पॉलन ट्यूब को कौन लेकर के जाता है, style. So style is the elongated slender part beneath the stigma, यानी कि स्टिग्मा के नीचे। The basal bulge part of the pistil is the ovary. जो नीचे का हिस्सा होता है, ठीक है, जो नीचे का मोटा, आ, फूला हुआ स्ट्रक्चर जो होता है, बल्ज स्ट्रक्चर जो होता है, उसे बोलते हैं ओवरी। ओवरी के अंदर आपको मिलेगी ओवेरियन कैविटी जिसको लोक्यूल कहते हैं, और उसके बाद एक प्लासेंटा वाली चीज भी यहाँ पे बताई हुई है। अब ये प्लासेंटा वाली चीज ना बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बच्चों को समझ में नहीं आती है, कईयों को आ जाती है। क्लियर है मेरी बात बिल्कुल। तो प्लासेंटा वाली चीज में आप ये समझिए कि ये आपकी ओवरी है, ठीक है, ये यहाँ पर कुछ स्ट्रक्चर है, ये सभी क्या है, प्लासेंटा मल्टी कार्पलरी कंडीशन है, ठीक है। तो यहाँ पर सभी अलग-अलग मल्टी, अलग-अलग कार्पल्स होंगे, तो सबके पास अपना अपनी ओवरी होगी और सब पे ओव्यूल्स होंगे।
क्लियर है? सिंगल ओव्यूल ओव्यूल भी हो सकता है और एक से ज़्यादा ओव्यूल भी हो सकते हैं। हम यहाँ पर एक सिंगल ओव्यूल वाली कंडीशन को ही देखेंगे। चलिए इरेज कर दूं इसको। तो लिखा हुआ है the placenta is located inside the ovarian cavity. जो ओवरी की कैविटी होती है उसके अंदर क्या होता है? प्लासेंटा होता है। क्लियर है बिल्कुल? Placenta is located inside the ovarian cavity, ये है, और यहाँ पर प्लासेंटा है। क्लियर? ये लाइन समझ में आ गई। उसके बाद recall the definition and types of placentation. आपने क्लास इलेवेंथ में ऑलरेडी क्या पढ़ा है? प्लासेंटेशन के टॉपिक को पढ़ा हुआ है आपने, ठीक है, कि प्लासेंटेशन कैसी कैसी होती है। अब देखिए ये आपके पास डायग्राम दिया हुआ है जो आपको अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। पहला ऊपर वाला पार्ट जहां पे पोलन ग्रेन आएंगे उसे स्टिग्मा बोलते हैं। फिर ये लॉन्ग सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर यानी कि ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर उसे स्टिग्मा सॉरी स्टाइल बोलते हैं। और लास्ट में ये जो थैलेमस से कनेक्टेड स्ट्रक्चर है, जो थोड़ा फूला हुआ स्ट्रक्चर है, उसे बोलते हैं ओवरी, ठीक है। तो स्टिग्मा और ओवरी को कौन कनेक्ट करता है? स्टाइल। अब आप यहाँ पर देखिए जो सिनकार्पस और एपोकार्पस की मैं बात कर रही थी, ये जो आपके सामने सबसे पहला वाला डायग्राम दिख रहा है जो ये वाला है, वेट अ सेकेंड, ठीक है। तो ये बी वाला जो डायग्राम है ये क्या शो कर रहा है? ये यहाँ पर शो कर रहा है सिनकार्पस कंडीशन, ठीक है। सिनकार्पस कंडीशन मतलब कि बहुत सारी कार्पल्स हैं, ठीक है, मल्टी कार्पलरी कंडीशन है, लेकिन सभी के सभी आपस में फ्यूज है। देखो इस तरीके से फ्यूज है ये सारी। लेकिन जो आपका ये वाला एपोकार्पस वाली कंडीशन है, सी वाले में कौन सी कंडीशन है? एपोकार्पस वाली कंडीशन है। तो यहाँ पर क्या होगा? यहाँ पर सभी के सभी कार्पल्स जो हैं, कार्पल्स तो बहुत सारे हैं, मल्टी कार्पलरी कंडीशन है, लेकिन ये कार्पल जो हैं वो एक दूसरे से अटैच नहीं होंगे, फ्यूज नहीं होंगे आपस में। तो इस कंडीशन को बोलते हैं एपोकार्पस, ठीक है। क्या मेरी बात समझ में आ गई है आप लोगों को? चलिए ये वाला जो डायग्राम है ना ओव्यूल वाला, वो हम एक बार ये दो तीन लाइनें पढ़ने के बाद देखेंगे। Arising from the placenta are the megasporangia. Placenta से निकलने वाला जो स्ट्रक्चर होता है उसे हम क्या बोलते हैं? मेगास्पोरेंजिया। क्लियर है बिल्कुल, जिसको कॉमनली एक वर्ड दिया गया है जिसका नाम है ओव्यूल्स। क्या नाम है? ओव्यूल। सो ओवरी के अंदर होता है ओव्यूल। ओवरी जो है वो फर्टाइल पार्ट होता है, और जो ओव्यूल इसलिए इंपॉर्टेंट है because ovule generally integumented megasporangia होता है। अब आप बोलोगे मैम मुझे ये समझ में नहीं आया कि इंट्यूगमेंटेड स्पोरेंजिया का मतलब क्या है यहाँ पर। देखो इसका मतलब होता है कि जनरली ओव्यूल एक इंट्यूगमेंट से घिरी हुई है, मेगास्पोरेंजिया जो होता है तो वहां पर मेगा, जो मेगास्पोरेंजिया है तो मेगास्पोर बनेगा। देखो जैसे हमने पहले पढ़ा है, सब चीजें वही हैं, बस फीमेल पार्ट के बारे में है। पहले हमने पढ़ा था कि माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर क्या बनेंगे, माइक्रोस्पोर, ठीक है, जो आगे डेवलप करके पोलन ग्रेन बना लेते थे। क्लियर है मेरी बात बिल्कुल। उसी तरह से यहाँ फीमेल पार्ट में भी मेगास्पोरेंजिया में बनेंगे क्या, मेगास्पोर, जो आगे डेवलप होके क्या बना लेंगे, फीमेल गैमेटोफाइट को बनाएंगे, ठीक है। जब मेगास्पोर बनेगा तो क्या बनेगा, फीमेल गैमेटोफाइट, जो क्या है आपका एम्ब्रियो सैक।
क्लियर है मेरी बात बिल्कुल? तो कार्पल में फीमेल गैमेटोफाइट ओव्यूल के अंदर मिलेगा। किसके अंदर मिलेगा? ओव्यूल के अंदर मिलेगा। और ओव्यूल किसके अंदर है? ओवरी के अंदर है। क्या मेरी बात बिल्कुल क्लियर हो गई? सो पोलन ग्रेन चाहे इंसेक्ट के थ्रू आए, पोलन ग्रेन चाहे हवा के अंदर, हवा में उड़ के आए, चाहे वो वाटर के थ्रू आए, स्टिग्मा जो है वो लैंडिंग प्लेटफॉर्म होता है किसके लिए? पोलन ग्रेन के लिए। अब ओव्यूल के अंदर प्रेजेंट होती है एक लोक्यूल कैविटी, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, यहाँ पर लिखा हुआ था नहीं लिखा हुआ था, एक ओवेरियन कैविटी जिसको कहा गया है, जिसका नाम है लोक्यूल कैविटी, ठीक है। उसके बाद प्लासेंटा ही वो स्ट्रक्चर है जहाँ पर, सॉरी, जिसके ऊपर ओव्यूल लगता है। क्या मैंने ये आपको समझाया है या नहीं समझाया है? समझाया है, बिल्कुल समझाया है। ये आपका, हाँ एक सेकेंड, ये आपका स्ट्रक्चर है, यहाँ पर ये प्लासेंटा है और इसके ऊपर ओव्यूल लगेंगे, एक से ज्यादा भी ओव्यूल हो सकते हैं, ठीक है। सो ओवरी के अंदर ओव्यूल की अरेंजमेंट को क्या बोलते हैं? प्लासेंटेशन। और किस पे लगते हैं वो? प्लासेंटा पे। क्या मेरी बात क्लियर हो गई प्लासेंटेशन के बारे में? ठीक है। अब आप ना एक बार ये ओव्यूल का डायग्राम देख लीजिए, ठीक है। डायग्राम समझेंगे मेरे साथ, एनसीईआरटी है ना आपके साथ? ओके, सबसे पहले शुरुआत करते हैं। ये ना इन्वर्टेड डायग्राम बनता है जनरली, यहाँ पर इन्होंने सीधा कर दिया है, ठीक है। तो ये आप हीलियम से देखिए, हीलियम क्या है? Hilum is the point of attachment. Hilum जो है वो अटैचमेंट का पॉइंट है, ठीक है। जो आ, जो किसको अटैच करता है? इस ओव्यूल को किससे कनेक्ट करेगा? फ्यूनिकल से। किससे अटैच करेगा? Funicle. Funicle is the stalk of the ovule, ovule की स्टॉक यानी कि एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है। ओके, नाउ उसके बाद चलते हैं, फ्यूनिकल आपने देख लिया, उसके बाद चलते हैं माइक्रोपाइल पे। अब ये माइक्रोपाइल क्या होता है? माइक्रोपाइल इज द ओपनिंग जहाँ इंट्यूगमेंट एब्सेंट होता है। मैंने क्या कहा था? ओव्यूल है, ओव्यूल के आसपास क्या होता है? इंट्यूगमेंटेड लेयर्स होती हैं, यानी कि एक कवरिंग लेयर्स होती हैं। अब जो माइक्रोपाइल वाला ये हिस्सा आपको दिख रहा है, यहाँ पर वो लेयर नहीं होंगी, यानी कि यहाँ पर होगा बारीक सा छेद, ठीक है। पोलन ट्यूब में मोस्टली माइक्रोपाइल से ही क्या एंटर करेगा? आपकी जो भी चीज, सॉरी, जो आपके ओव्यूल है उसके अंदर पोलन ट्यूब को अगर एंटर करना है तो वो किससे एंटर करेगा? माइक्रोपाइल से ही एंटर करेगा। So micropyle is the opening जहाँ इंट्यूगमेंट एब्सेंट होता है। क्लियर है बिल्कुल। नाउ अंदर जो टिश्यू भरा होता है उसे क्या कहते हैं? न्यूसिलस कहते हैं। अब ये जो अंदर टिश्यू भरा हुआ है ना, ये क्या है? ये न्यूसिलस है। न्यूसिलस क्या होता है? न्यूसिलस, अब न्यूसिलस को न्यूक्लियस के साथ कंफ्यूज मत कर जाना। न्यूसिलस वो टिश्यू होता है जो यहाँ पर अंदर भरा हुआ है ओव्यूल के, ओके। और न्यूसिलस फीमेल गैमेटोफाइट को घेरता है और उस फीमेल गैमेटोफाइट को प्रोटेक्ट करने का काम करता है, ठीक है। और आप मुझसे पूछोगे मैम ये फीमेल गैमेटोफाइट आप बोल रहे हो, ये है क्या? सो फीमेल गैमेटोफाइट क्या होता है? It is embryo sac. Clear है मेरी बात बिल्कुल। नाउ अब ये मैंने क्या कहा था, कुछ लेयर होती हैं जो कवर करके रखती हैं। किसको कवर करके रखती हैं? जो कि फीमेल गैमेटोफाइट को कवर करके रखती हैं। तो वो लेयर आप यहाँ देख लीजिए, ओव्यूल में आपको देखने को मिल जाएंगी, आउटर इंटेगुमेंट और इनर इंटेगुमेंट। क्लियर है मेरी बात बिल्कुल।
उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आता है ovule, sorry embryo sac. Embryo sac तो ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं। यही वो एरिया है जहाँ पर आपका क्या होगा, जिसके साथ पोलन ग्रेन का फर्टिलाइजेशन होगा, यानी कि फीमेल गैमेटोफाइट। क्लियर है बिल्कुल। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं चलाजल पोल, पिछला हिस्सा जो होता है वो चलाजल पोल होता है और जो ऊपर वाला हिस्सा होता है उसे माइक्रोपाइल बोलते हैं। क्या क्लियर है मेरी बात बिल्कुल? ठीक है, डायग्राम समझ में आ गया। चलिए अब हम देखते हैं मेगास्पोरेंजियम यानी कि ओव्यूल के बारे में एनसीईआरटी में क्या दिया हुआ है, हम नोट्स भी पढ़ेंगे, don't worry. Let us familiarise ourself with the structure of a typical angiosperm ovule. ठीक है, पहले हम अपने आप को फेमिलराइज कर लें, यानी कि अच्छे से जान लें कि एक स्ट्रक्चर कैसा दिखता है ओव्यूल का। ये डायग्राम बनाने के लिए आ जाता है और इसकी जो लेबलिंग है वो भी कई बार पूछ ली जाती है। ठीक है, सो ओव्यूल के स्टॉक को क्या कहते हैं? ओव्यूल के स्टॉक को क्या कहते हैं? फ्यूनिकल कहते हैं। लिखा भी हुआ है यहाँ पे, देखिए। The ovule is a small structure. Ovule एक छोटा स्ट्रक्चर होता है जो किससे अटैच होता है? प्लासेंटा से अटैच होता है। So the attachment, the arrangement of ovules in the ovary is known as placentation. Clear है बिल्कुल। सो, अब ये प्लासेंटा से कैसे कनेक्ट होगा? ये ओव्यूल जो है वो प्लासेंटा से कैसे अटैच होंगे? By the means of a stalk, एक स्टॉक की मदद से जिसका नाम है फ्यूनिकल। तो ओव्यूल के स्टॉक को क्या कहते हैं? फ्यूनिकल कहते हैं। The body of the ovule fuses with funicle in the region of in the region called hilum. Hilum जो होता है, hilum is the point of attachment, attachment का पॉइंट है जो ओव्यूल की बॉडी और फ्यूनिकल की बॉडी का जंक्शन पॉइंट कहलाता है। ठीक है, जो वहाँ पर उन दोनों को ज्वाइंट कराता है, कनेक्ट करवाता है। सो इसीलिए हीलियम जो है उसे एक जंक्शन पॉइंट भी कहा जाता है। उसके बाद देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। Does hilum represent the junction between ovule और फ्यूनिकल को जोड़ने वाला कौन सा पार्ट है? हीलियम। क्लियर है। Each ovule has one और टू प्रोटेक्टिव एनवेलप। अब देखिए हर एक ओव्यूल के पास एक या दो ऐसे क्या होते हैं, प्रोटेक्टिव इंट्यूगमेंट्स होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर तो एंजियोस्पर्म वाले जो फ्लावर होते हैं उनके अंदर जो ओव्यूल्स होते हैं उन पे तो दो लेयर्स होती हैं, दो इंट्यूगमेंट्स होते हैं, एक आउटर इंट्यूगमेंट और एक इनर इंट्यूगमेंट, जो आप ऑलरेडी देख चुके हो। ठीक है, लेकिन जिम्नोस्पर्म जो होता है जैसे कि पाइनस हो गया, साइकस हो गया, इनमें जनरली ओव्यूल जो है वो एक ही इंट्यूगमेंट में होता है। ठीक है, ये जो कंपैरिजन वाले क्वेश्चन है ये पूछ लिए जाते हैं, तो आपको याद रहने चाहिए। ओके, कि जिम्नोस्पर्म में जनरली ओव्यूल में एक ही इंट्यूगमेंट होता है। जब ओव्यूल फर्टिलाइज होके सीड बनता है तो सीड के अंदर भी दो सीड कोट होते हैं। ठीक है, क्या होगा, ये मैं एंजियोस्पर्म की बात कर रही हूँ, जिम्नोस्पर्म का उतना ही था कि आपको मैं बता दूँ कि जिम्नोस्पर्म में एक ही इंट्यूगमेंट की अरेंजमेंट होती है। ठीक है, लेकिन उसमें एंजियोस्पर्म में क्या होता है, एंजियोस्पर्म में दो इंट्यूगमेंट्स होती हैं, एक आउटर इंट्यूगमेंट और एक इनर इंट्यूगमेंट। ठीक है, तो जब ओव्यूल फर्टिलाइज होके सीड बनता है तो सीड के अंदर दो सीड कोट होते हैं, ओव्यूल सीड कोट जिसमें कि आउटर इंट्यूगमेंट से बना हुआ होता है आपका आउटर सीड कोट, जिसको हम क्या बोलते हैं, समझ लीजिए ये आपका क्या है, ओव्यूल है, इसके बाहर एक लेयर, दो लेयर, ये बाहर वाली लेयर क्या है, इसको बोलते हैं आउटर सीड कोट। ये तब की बात है जब आपका फर्टिलाइजेशन होने के बाद, ओव्यूल फर्टिलाइज होने के बाद सीड बनाता है, तब की बात है। बाहर वाले को बोलेंगे आउटर सीड कोट, अंदर वाले को बोलेंगे इनर सीड कोट। एक सेकेंड, क्लियर है क्या मेरी बात? इनर सीड कोट, ठीक है। अब आउटर सीड कोट का एक नाम होता है जिसका नाम है टेस्टा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी में नहीं दिया है, ठीक है। और इनर सीड कोट को हम क्या बोलते हैं, इसको टेगमेन बोलते हैं। तो टेस्टा और टेगमेन आपको याद रखने हैं। क्लियर है मेरी बात बिल्कुल। जब ओव्यूल सीड बन गया है तो माइक्रोपाइल का फंक्शन होता है उसे पानी देना, ठीक है। तो माइक्रोपाइल क्या काम करेगी, it will allow the entry of water. मैंने आपको क्या कहा था, ये पूरा का पूरा ओव्यूल इन इंट्यूगमेंट से घिरा हुआ होता है, लेकिन एक ऐसा पॉइंट होता है जो कि जहां पर इंट्यूगमेंट एब्सेंट होता है। ऐसे भी क्वेश्चन बन सकता है। तो वो कौन सा पॉइंट होता है, वो पॉइंट होता है आपका बिल्कुल सही माइक्रोपाइल, ठीक है। उसके बाद each ovule has one और टू प्रोटेक्टिव एनवलप, एक या एक से ज्यादा प्रोटेक्टिव एनवलप होते हैं। एक जिसमें होता है वो एंजियोस्पर्म, दो जिसमें होते हैं वो क्या, सॉरी, एक जिसमें होता है वो जिम्नोस्पर्म, दो जिसमें होते हैं वो एंजियोस्पर्म, ठीक है, जिसको हम इंट्यूगमेंट बोलते हैं। Integument encircle the nucellus except at the tip where a small opening called micropyle. पूरे न्यूसेलस को, पूरे ओव्यूल को कवर कर लेता है क्या, इंट्यूगमेंट। पूरे में वो लेयरिंग होती है, लेकिन एक पार्ट को छोड़ के, एक बारीक छेद को छोड़ के, जिसको बोलते हैं माइक्रोपाइल, जो कि एक ओपनिंग है, ठीक है। अब, अब एक बात बड़े ध्यान से देखना, अगर आपका माइक्रोपाइल एंड यहाँ है तो चलाजल पॉइंट इसके बिल्कुल अपोजिट में होगा हमेशा, ठीक है। So chalaza is the opposite of micropylar end which will represent the basal part of the ovule, ठीक है। जो आपका चलाजा होता है, चलाजल पोल होता है, वो बेसल, बेस पे होता है, और ऊपर कौन सा प्रेजेंट होता है आपका, ऊपर जो, आ, लेयरिंग प्रेजेंट होगी वो क्या होगी यहाँ पर, माइक्रोपाइल, ठीक है, जिसका काम क्या होता है, it will allow the entry of water. So ovule के अंदर सिर्फ एक मेगास्पोर मदर सेल होती है, इसलिए एक ही एम्ब्रियो सैक बनेगा, because जब भी, ध्यान दीजिएगा मेरी बात, क्योंकि एक मेगास्पोर मदर सेल है, इसमें से अब जब एक ही मेगास्पोर मदर सेल है तो एक ही एम्ब्रियो सैक बनेगा। क्या बनेगा, एम्ब्रियो सैक बनेगा। और इस एम्ब्रियो सैक का एक बनने का राज क्या है, because क्योंकि यहाँ पर जब मियोसिस होती है तो चार मेगास्पोर तो बनते हैं, चार मेगास्पोर तो बनते हैं, लेकिन उन चारों स्पोर में से तीन तो डीजनरेट हो जाते हैं, तीन डीजनरेट हो जाते हैं। अब आप पूछोगे मैम डीजनरेट क्यों होते हैं? स्टूडेंट्स डीजनरेट इसलिए होते हैं because जितने ज़्यादा यहाँ पर आपके पास आपको देखने को मिलेंगे आ, जितने ही ज़्यादा आपको यहाँ पर मेगास्पोर देखने को मिलेंगे उतने ही क्या होगा, न्यूट्रिशन की रिक्वायरमेंट होगी, और इतना न्यूट्रिशन प्लांट एक बार में अफोर्ड नहीं कर पाएगा, इसलिए वहाँ पर तीन तो डीजनरेट हो जाते हैं और एक रह जाता है, सिर्फ एक ही फंक्शनल रह जाता है। क्या मेरी बात इतनी क्लियर हो गई? Now enclosed within the integument, अब इंट्यूगमेंट के अंदर ही क्या प्रेजेंट होता है, सेल, बहुत सारे सेल, मास ऑफ सेल, जिसको न्यूक्लि-, न्यूसिलस कहते हैं। अब आप लोग कंफ्यूज तो नहीं करेंगे ना न्यूसिलस और न्यूक्लियस के बीच में? समझ में आ गई ना मेरी बात? बिल्कुल ठीक है। चलिए, अगर नहीं समझ में आई तो बैक कर लेना, ऐसी कोई बात नहीं है, आप बैक करके भी देख सकते हो। ओके, चलिए now cells of the nucellus. Nucellus क्या करता था आपको अभी तक याद है? कवरिंग देता था, प्रोटेक्शन देता था, ठीक है। So nucellus have abundant reserve food material. अब जो खाना आएगा, जो खाना मिलेगा प्लांट को, जो उस ओव्यूल को खाना मिलेगा, वो किससे मिलेगा? वो मिलेगा न्यूसिलस से, because वो फूड मटेरियल को रिजर्व करके रखता है, which is located, uh, sorry, nucellus is located, जो, uh, एम्ब्रियो सैक है या फिर फीमेल गैमेटोफाइट है, वो किसके अंदर है? यहाँ पर न्यूसिलस के अंदर। ये आपका न्यूसिलस है और इसके अंदर होगा फीमेल गैमेटोफाइट या फिर इसका एक और नाम है जिसे हम कहते हैं एम्ब्रियो सैक, ठीक है। तो एक तरीके से लेयरिंग होती है जो कि फूड प्रोवाइड करेगी, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगी, ठीक है। उसके बाद an ovule generally has a single embryo sac formed from a megaspore. ये बात मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ कि ओव्यूल के अंदर सिर्फ एक मेगास्पोर मदर सेल होती है, इसलिए एक ही एम्ब्रियो सैक बनेगा, because जो चार मेगास्पोर बने थे उसमें से तीन तो डिजनरेट हो चुके हैं। अब हम देखते हैं मेगास्पोरोजेनेसिस। क्या देखेंगे हम? मेगास्पोरोजेनेसिस। अब मेगास्पोरोजेनेसिस देखने के लिए हमें इस डायग्राम को समझना पड़ेगा, ठीक है। तो इस डायग्राम को समझे जल्दी जल्दी। चलिए पहले लाइन टू लाइन पढ़ते हैं, फिर डायग्राम के साथ उसको रिलेट करेंगे। शुरुआत करते हैं the process of formation of, जैसे कि हमने एंड्रोशियम में देखा था the process of formation of microspore. Microspore के बनने के प्रोसेस को क्या कहते हैं? माइक्रोस्पोर, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस। वैसे ही यहाँ पर मेगास्पोर के बनने के प्रोसेस को बोलते हैं मेगास्पोरोजेनेसिस। क्लियर है बिल्कुल। So the formation of megaspores from the megaspore mother cell is known as megasporogenesis. Clear है बिल्कुल। So ovules generally differentiate a single megaspore mother cell. Ovule जो है उनके पास सिंगल मेगास्पोर मदर सेल होता है, कहां पर? माइक्रोपाइलर रीजन में। आप देख सकते हैं ना यहाँ पर मेगास्पोर मदर सेल दिख रहा है आपको, यहाँ पर एक ही है उसके पास, ठीक है, एक ही है यहाँ पर। ओके, उसके बाद नेक्स्ट डायग्राम की लाइन पढ़ते हैं, ठीक है। It is a large cell, यहाँ पर एक लार्ज सेल है which contains, which contain dense cytoplasm and a prominent nucleus. The, uh, Megaspore mother cell undergoes meiotic division. Megaspore mother cell जो है उसमें क्या होगा, मियोसिस होगी और क्या बनेगा, मेगास्पोर बनेगा। क्या बनेगा, मेगास्पोर बनेगा। न्यूसिलस जो है, न्यूसिलस के माइक्रोपाइल के तरफ वाले हिस्से पे केवल एक सिंगल मेगास्पोर मदर सेल होती है। क्लियर है बिल्कुल। अब इन्होंने एक क्वेश्चन आपसे पूछ लिया है, ये लाइन बिल्कुल क्लियर रखना अपने दिमाग में कि न्यू, न्यूसिलस के माइक्रोपाइल के तरफ वाले हिस्से में सिर्फ एक सिंगल मेगास्पोर मदर सेल होती है, ठीक है, जिससे क्या बनता है, जिससे बिल्कुल याद आ रहा है नहीं आ रहा है, अगर सिंगल मेगास्पोर मदर सेल है तो उससे एक ही एम्ब्रियो सेक बनेगा, because जो चार मेगास्पोर बने थे पहले उनमें से तीन तो डिजनरेट हो गए, एक ही तो फंक्शनल बचा। अब एक फंक्शनल एक ही तो एम्ब्रियो सैक को बना पाएगा। क्लियर है? एनसीईआरटी में क्वेश्चन किया गया है what is the importance of the megaspore mother cell undergoing meiosis, कि मेगास्पोर मदर सेल जो है वो मियोसिस करती है, उसका मियोसिस करने का फायदा क्या है। सो मेगास्पोर मदर सेल जब मियोसिस में जाएगी तो हैप्लॉइड मेगास्पोर बनेगा। क्या बनेगा? हैप्लॉइड मेगास्पोर बनेगा। पहले ही बताया था कि जो स्पोर बनते हैं वो हैप्लॉइड बनते हैं, गैमीट्स बनते हैं वो हैप्लॉइड बनते हैं, ठीक है। और जो मेगास्पोर है, जो हैप्लॉइड मेगास्पोर है, वो आगे फीमेल गैमेटोफिटिक जनरेशन की शुरुआत करेगा। जैसे आपको मैंने कहा था कि आपका जो माइक्रोस्पोर है वो शुरुआत करता है मेल गैमेटोफिटिक जनरेशन की, वैसे ही मेगास्पोर भी फीमेल गैमेटोफिटिक जनरेशन की शुरुआत करेगा। क्लियर है बिल्कुल। तो क्या आपके सामने ये चीज समझ में आ गई? तो यहाँ पर अब आपका क्या बन गया है, मियोसिस हो चुकी है और मियोसिस होने के बाद आपका मेगास्पोर बन चुका है। तो क्या आप लोगों को समझ में आ रहा है हम कैसे आए? हमने पहले ओवरी के बारे में पढ़ा, फिर हमने ओव्यूल के बारे में पढ़ा जो ओवरी के अंदर होता है, फिर न्यूसिलस के बारे में जाना जो उसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करेगा। किसको, किसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करेगा? आपके ओव्यूल में ही, ठीक है, ओव्यूल में ही उस एम्ब्रियो सैक को, ओव्यूल में ही एम्ब्रियो सैक को, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या दिया हुआ है यहाँ पर, जो आपको नेक्स्ट स्टेप दिया हुआ है वहां पर क्या बता रहा है कि मेगास्पोर बनेंगे। ये देखिए क्या बन रहे हैं, ये एक दो तीन चार, चार मेगास्पोर बने हैं नहीं बने हैं? डायग्राम देखिए, डायग्राम देखेंगे एक एक चीज समझ में आएगी। अब इन चार में से जो चलाजल पॉइंट वाला होता है ना वो तो बच जाता है, जो चलाजल पॉइंट को फेस करता है वो तो बच जाता है, लेकिन बाकी के तीन क्या हो जाते हैं, डीजनरेट, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, माइक्रोपाइल चलाजा, तो ये क्या हो जाएगा, degenerate, micropyle chalaza degenerate, micropyle chalaza degenerate. लेकिन यहाँ पर माइक्रोपाइल चलाजा, चलाजा के बाद कोई नहीं है तो ये सर्वाइव कर गया, ठीक है। तो एक ही यहाँ पर क्या होता है, फंक्शनल होता है, ओके। उसके बाद यहाँ पर एनसीईआरटी का डायग्राम बाद में देखेंगे, पहले आप यहाँ पर समझ लीजिए, उसके बाद आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो अब हम आते हैं फीमेल गैमेटोफाइट की तरफ। In a majority of flowering plant, ज्यादातर flowering plants जो होते हैं, it is one, जो उनका मेगास्पोर है वो सिर्फ एक ही फंक्शनल होगा, बाकी के तीन डिजनरेट हो जाएंगे। इतनी देर से बता रही हूँ, ये जो चार बने थे यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक सेकेंड, जो ये चार आपको देखने को मिल रहे हैं मेगास्पोर, इनमें से क्या बन जाएगा, एक फंक्शनल रहेगा और बाकी के तीन डीजनरेट हो जाएँगे। उसके बाद only the functional megaspore develop into the female gametophyte. Obvious सी बात है, मेगास्पोर मदर सेल के एक ही होता है तो वो एक ही एम्ब्रियो सैक को बनाएगा, क्योंकि उसमें से जो माइक्रो सॉरी जो मेगास्पोर बने थे उनमें से तीन तो डीजनरेट हो गए, खत्म हो गए, और एक बचा जो कि फंक्शनल था वही आगे एम्ब्रियो सैक को बनाएगा। This method of embryo sac, ये मेथड जो होता है जिसमें एम्ब्रियो सैक बनता है फ्रॉम सिंगल मेगास्पोर, इसे कहते हैं मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट। क्या ये बात क्लियर है? बिल्कुल। अब है यहाँ पर what will be the ploidy of the cell of the nucellus. जो न्यूसिलस के सेल है उनकी प्लॉइडी क्या होगी, ठीक है, मेगास्पोर मदर सेल की क्या प्लॉइडी होगी, फंक्शनल मेगास्पोर की क्या प्लॉइडी होगी और फीमेल गैमेटोफाइट की क्या प्लॉइडी होगी। सो, आपका जो न्यूसिलस है उसकी प्लॉइडी होगी टू एन यानी कि डिप्लॉइड। उसके बाद मेगास्पोर मदर सेल उसकी क्या होगी, उसकी होगी टू एन कंडीशन यानी कि डिप्लॉइड। लेकिन जो मेगास्पोर, क्या कहा था, स्पोर हमेशा हेप्लॉइड होते हैं, तो मेगास्पोर कैसे होंगे, एन कंडीशन में। और उसके बाद लास्ट है गैमेटोफाइट, क्या कहा था, गैमीट्स में हमेशा कैसे होते हैं, बिल्कुल सही हेप्लॉइड होते हैं, तो गैमेटोफाइट भी क्या होगा यहाँ पर, हेप्लॉइड एन कंडीशन में। तो ये क्वेश्चन का आंसर मिल गया कि क्या प्लॉइडी लेवल होगा, female gametophyte, megaspore, mother cell, microspore, sorry megaspore and last में न्यूसिलस। ठीक है, now let us study the formation. अब हमने ये तो देख लिया कि ओव्यूल के अंदर क्या बनेगा, जो एक फंक्शनल रह जाएगा मेगास्पोर उससे बनेगा एम्ब्रियोसैक। अब ये बनता कैसे है ये भी जान लेते हैं थोड़ी और डिटेल में। सो 2.8 का आप बी देखिए, 2.8 का बी वाला पार्ट देखिए। चलिए बी पार्ट आप छोड़िए, आप पहले ना मेरी बात को समझने की कोशिश करिए जो डायग्राम मैं आपको यहाँ समझाने वाली हूँ। ठीक है, सबसे पहले देखिए ये एक क्या है, एक फंक्शनल रह गया, बाकी सारे तो क्या हो गए, बाकी सारे तो हट गए। आपके पास क्या रह गया, आपके पास एक फंक्शनल मेगास्पोर बचा, इसके पास इसका न्यूक्लियस है। अब ये क्या होगा, इसके अंदर होगी माइटोसिस, क्या होगी, माइटोसिस होगी, और यहाँ पर थोड़ा ओव्यूल शेप हो जाती है इसकी, थोड़ी ओवल शेप हो जाती है, और यहाँ पर एक कैविटी बनना शुरू हो जाती है। जो ये कैविटी होती है वो इन न्यूस, इन न्यूक्लियस को आपस में तोड़ने की कोशिश करती है, इनको अलग-अलग करने की कोशिश करती है, तो ये दो पार्ट्स में डिवाइड होने शुरू हो जाते हैं। क्या होने शुरू हो जाते हैं, और एक पार्ट ऐसा आता है इस, इस कैविटी की वजह से, ये जो आपके बीच में कैविटी बनी है ना, इसकी वजह से ये धक्का देके इसको कहाँ पहुंचा देते हैं, एक ऊपर की तरफ, एक यहाँ और एक यहाँ। क्या ये दोनों अपोजिट पॉइंट पे पहुंच गए? बिल्कुल अपोजिट पॉइंट पे पहुंच गए। फिर इनमें वापस से यहाँ पे फर्स्ट मियोसिस हुई थी, माइटोसिस हुई थी सॉरी, अब हमें टू के टू यहाँ पर मेंटेन करके रखने हैं, रिड्यूस नहीं करने हैं बिल्कुल भी। तो सेकेंड माइटोसिस होगी, जब सेकेंड माइटोसिस होगी तो कैसी कंडीशन बन जाएगी, तो कुछ ऐसी कंडीशन बन जाएगी कि जो कैविटी है वो तो अभी भी यहाँ पर होगी। वेट अ सेकेंड, जो आपकी कैविटी है वो ये यहाँ पर कर दे, कैविटी तो अभी भी यहाँ पर रहेगी, लेकिन जो आपके ये जो न्यूक्लियस थे ये अब डबल हो चुके हैं उन्हीं पॉइंट्स पे, कहीं और नहीं गए हैं, ठीक है। एक और हुई, अब एक और बार होगी, क्या होगी, एक और बार आपकी डिवीजन होगी, और उसके बाद जो ये चार थे अब ये डबल हो जाएंगे, चार से हो जाएंगे आठ, क्या हो जाएंगे आठ, ठीक है। मेरी बात समझ में आ गई, वही यहाँ पर बताया हुआ, ये डायग्राम समझ लिया आप लोगों ने, ठीक है। पहले एक था, एक से दो हुए, दो से चार हो गए और चार से आठ हो गए, डबल हो गए, ठीक है, क्योंकि हमने माइटोसिस कराई है, तीन बार माइटोसिस हुई है, ये भी याद रखिएगा। तो क्या आप इस डायग्राम को देखिए कुछ आपको समझ में आ रहा है? देखिए पहले दो थे, उसके बाद हमने क्या किया, सेकेंड माइटोसिस कराया, दो कैसे बने, एक सिंगल था जिसमें एक हमने माइटोसिस कराया, उससे दो बन गए। उसके बाद क्या हुआ, इसके अंदर वैक्यूल बना, वैक्यूल बनने की वजह से ये लोग धक्का दे दिया गया, इनको अलग अलग कर दिया गया, तो एक एक पॉइंट पे पहुंच गया, एक उसके अपोजिट पॉइंट पे पहुंच गया। उसके बाद फिर से माइटोसिस कराया तो चार बन गए, और फिर से माइटोसिस कराया, थर्ड माइटोसिस कराया तो यहाँ पर कितने बन गए, आठ बन गए। क्लियर है बिल्कुल। उसके बाद अब यहाँ पर एक बार देख लीजिएगा, जब ये आठ बन जाएंगे तो इनके आठ बनने के बाद क्या होगा, यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट समझाने वाली हूँ, याद रखना। कुछ ऐसी कंडीशन थी या नहीं थी, ऐसी कंडीशन थी, बड़ा बना लेते हैं इसको, ठीक है। ये आपका क्या है, वैक्यूल। वैक्यूल के बाद जो आपको स्ट्रक्चर देखना है वो ये है कि आपके पास थे आठ, क्या थे, आठ न्यूक्लियस थे, ठीक है। उनमें से तीन तो यहीं पे रह जाएंगे, तीन तो यहीं पे रह जाएंगे, ओके, और तीन नीचे आ जाएंगे, तीन नीचे आ जाएंगे और दो यहीं पे रह जाएंगे। तो ये क्या हो गई, कैसी स्टेज हो गई, ये सेल्स में कन्वर्ट हो गई। इन्होंने अपना एक अलग सेल बना लिया, इन्होंने अपना एक अलग सेल बना लिया, उसी के साथ बनाया है, लेकिन अलग से तीन फ्यूज हो गई, अलग से तीन फ्यूज हो गई, और ये दो अलग रह गए, ये दो अलग रह गए। मेगास्पोर हैप्लॉइड सेल है और इस हैप्लॉइड सेल में एक न्यूक्लियस प्रेजेंट है। सो जब मेगास्पोर आगे एम्ब्रियोसेक को डेवलप करेगा तो सबसे पहले अपना शेप क्या करेगा, शेप चेंज करता है। शेप चेंज ऑलरेडी हो चुकी है, पहले सर्कल था अब ऐसा हो चुका है, तब उसमें एक वैक्यूल डेवलप होगा, डेवलप भी हो चुका है वैक्यूल, और न्यूक्लियस सॉरी न्यूक्लियस जो है वो माइटोसिस करेगा, न्यूक्लियस माइटोसिस करेगा, डिवाइड होगा, बट इमीडिएटली साइटोप्लाज्म डिवाइड नहीं करेगा। अब बढ़ते हुए वैक्यूल ने दोनों न्यूक्लियस को एंड्स पे ढकेल दिया, ठीक है, और उसके बाद कैसे सेकेंड माइटोसिस हुई तो चार बन गए, चार न्यूक्लियस बन गए, थर्ड माइटोसिस हुई तो आठ बन गए, तो टोटल कितने न्यूक्लियस बने, कितने न्यूक्लियस बने, आठ न्यूक्लियस। तो कैसी स्टेज हो गई, एट न्यूक्लिएट स्टेज। तो क्या आपको समझ में आया एट न्यूक्लिएट स्टेज का मतलब? उसके बाद, उसके बाद क्या होता है, थ्री प्लस वन का अरेंजमेंट देखने को मिलता है। कैसा अरेंजमेंट देखने को मिलता है, थ्री प्लस वन का अरेंजमेंट देखने को मिलेगा, जिसमें तीन न्यूक्लियस सेल में कन्वर्ट हो जाएंगे, ठीक है। आठ न्यूक्लियस थे ना आपके पास, तो उसमें से तीन न्यूक्लियस तो यहाँ पर सेल के अंदर कन्वर्ट हो गए, ये रहा न्यूक्लियस, ठीक है। और उसके बाद तीन तो कन्वर्ट हो चुके हैं, तीन इधर तीन इधर, छह हो गए और दो न्यूक्लियस फ्री रह जाएँगे, दो न्यूक्लियस फ्री रह जाएँगे। अब आप इसमें गिनिए गिनिए कितनी सेल हैं, कितने न्यूक्लियस हैं, गिन सकते हैं? छह मत बोलना बिल्कुल भी, छह गलत है, ठीक है। मैं बताऊँ कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छह, क्या हो गए छह। तो यहाँ पर न्यू आ, क्या है आपके छह सेल हैं और एक ये बड़ा वाला जिसको सेंट्रल सेल बोलते हैं, क्या बोलते हैं, सेंट्रल सेल, जिसके अंदर ये सारी सेल वगैरह हो रही है, सारी सेल प्रेजेंट है, तो बड़े वाले सेल को भी गिनेंगे। तो टोटल सेल हो गए सेवन। तो सेवन सेल न्यूक्लियस कितने हैं, एक दो तीन, इसके पास भी है, चार पाँच छह, इसके तीनों के पास भी है, छह सात आठ, कितने हो गए टोटल, आठ, आठ न्यूक्लियस। तो seven celled eight nucleate condition कैसे आती है, क्या ये समझ में आया, क्या ये समझ में आया, बोलो यस मैम। ओके सो अब देखिए, चलिए एनसीईआरटी में देख लेते हैं। Let us study the formation of embryo sac in a little more detail. चलिए थोड़ा डिटेल में पढ़ लेते हैं। The nucleus, sorry the nucleus of the fundamental megaspore, जो न्यूक्लियस है मेगास्पोर का वो डिवाइड करेगा और दो न्यूक्लियाई बना लेगा। क्या बना लेगा, दो न्यूक्लियाई। और वो न्यूक्लियस क्यों डिवाइड किया था, because of the, because of the vacuole. वो वैक्यूल अपना साइज बढ़ाती है तो वो डिवाइड करना शुरू करता है न्यूक्लियस, और एक टाइम पे इतना साइज बढ़ा लेती है वैक्यूल कि उन दोनों न्यूक्लियस को एंड्स पे जाना पड़ता है, उनको ढकेल देती है, तो वो अपोजिट एंड्स पे चले जाते हैं, ठीक है, which move to the opposite pole forming the, अब कैसी कंडीशन बन गई, कितने न्यूक्लियस हैं, दो न्यूक्लियस हैं, तो कंडीशन बन गई टू न्यूक्लिएट एम्ब्रियो सैक। अब यहाँ पर क्या हुआ, जब टू न्यूक्लिएट एम्ब्रियो सैक बन गए तो यहाँ पर हुई मियोटिक डिवीजन। कैसी हुई, सॉरी माइटोटिक डिवीजन। जब यहाँ पर माइटोटिक डिवीजन हुई तो माइटोसिस होने के बाद क्या हुआ, दो के चार न्यूक्लियस बन गए, क्योंकि भाई बढ़ेंगे ही ना माइटोसिस में, मियोसिस में कम होते हैं, दो से एक हो जाता है, लेकिन माइटोसिस में तो बढ़ेंगे ही ना, तो चार न्यूक्लिएट हो गए। उसके बाद चार में भी वापस से थर्ड माइटोसिस, तीन बार माइटोसिस होते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। थर्ड जब माइटोसिस होगी तब चार न्यूक्लिएट से कंडीशन हो जाएगी आठ न्यूक्लिएट, ठीक है। Now it is of interest that, uh, no, to note that these mitotic division are strictly free nuclear. ये जो डिवीजन होती है फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होती है, इसका मतलब क्या हुआ, that nuclear division are not followed immediately by cell formation, कि जैसे ही सेल बन गया तो न्यूक्लियस डिवाइड करना नहीं शुरू करता है, ठीक है। ये इसका प्लस पॉइंट है, ये चीज याद रखिएगा। जब एट न्यूक्लिएट स्टेज आ चुकी है, कैसी स्टेज आ चुकी है, एट न्यूक्लिएट स्टेज आ चुकी है, तो cell walls are laid down, cell wall जो है वो ले डाउन कर लेंगी ताकि वो टिपिकल फीमेल, फीमेल गैमेटोफाइट यानी कि एम्ब्रियो सैक की फॉर्मेशन को, ऑर्गेनाइजेशन को ऑर्गेनाइज कर सकें। क्लियर है बिल्कुल, यानी कि एम्ब्रियो सैक को बना सकें। Now observe the distribution of cell inside the embryo sac.
जो एम्ब्रियो सेक था, इसके अंदर क्या आपको कंडीशन देखने को मिल रही है, क्या डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिल रही है सेल की? देख लें एक बार डायग्राम में देख लें। ये देखिए, ये तीन यहाँ हो गए, यहाँ पर नीचे वाली सेल थी उन्हें एंटीपोडल्स बोल दिया। क्या बोल दिया? एंटीपोडल। तो एक चीज तो आप बड़े ध्यान से देख लेना, मैं यहाँ पे डायग्राम बनाऊंगी, वो डायग्राम अगर आपको आ गया तो आपको सब आ जाएगा, ठीक है। ये तीन यहाँ पर, तीन सेल यहाँ बन जाते हैं न्यूक्लियस से ही। ये आपका वैक्यूल है और ये क्या है, ये आपके दो न्यूक्लियस हैं। क्या मेरी बात क्लियर हो गई? अब इसमें देखिएगा, ये जो बीच वाला हिस्सा है इसे हम क्या बोलते हैं, बीच वाले हिस्से को बोलते हैं, सबसे मेन तो यही है, इसको बोलते हैं एग। क्या बोलते हैं? सेकंड वाले हिस्से को बोलते हैं एग, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर मेगास्पोर मदर सेल किसमें भाग लेगी? मियोसिस में भाग लेगी और माइक्रोपाइलर एंड पे वन टू थ्री डिजनरेट हो जाएंगी, बट चलाजल एंड से सर्वाइव करेगा सिर्फ कौन सा, एक मेगास्पोर, जिसे फंक्शनल मेगास्पोर कहा जाता है। अब यहाँ पर एक तो एग हो गया, क्या हो गया, एक तो यहाँ पर एग हो गया। उसके अलावा बाकी जो दोनों थी, बाकी जो दोनों सेल्स यहाँ पर बची जिनके पास खुद का न्यूक्लियस है, वो हो गई सिनर्जिड। क्या हो गई? सिनर्जिड। तो ये जो माइक्रोपाइल वाला एरिया होता है, यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर होते हैं टू सिनर्जिड और वन एग, ठीक है, जो पूरा मिलकर बनाते हैं क्या, इस फंक्शन को, इस जगह को, माइक्रोपाइल एंड वाली। अब ये जो है जिसके अंदर सब कुछ हो रहा है, इसको बोलते हैं सेंट्रल सेल, सबसे बड़ा वाला सेल। और नीचे, नीचे वाले सेल को बोलते हैं, तीनों को ही, तीनों को ही क्या बोलते हैं, एंटीपोडल सेल। क्या इसमें लिखा हुआ है और क्या आपको ये डायग्राम समझ में आ रहा है? बिल्कुल मैम समझ में आ रहा है हमें तो, हम तो देख चुके हैं। देखिए चलाजल यानी कि बेसल पार्ट में हमेशा इन्वर्टेड होता है, एंजियोस्पर्म में मोस्टली इन्वर्टेड होता है, ठीक है। जो आपका एम्ब्रियो सैक है, फीमेल गैमेटोफाइट है, वो इन्वर्टेड होता है। तो यहाँ पर, यहाँ पर तो इन्वर्टेड दे रखी है, इमेज इन्वर्टेड दे रखी है, चलाजल पॉइंट जो है वो नीचे होता है और माइक्रोपाइरल एंड ऊपर होता है, ठीक है। और इन्वर्टेड होती है इसलिए इन्होंने इन्वर्टेड दिखा रखा है। उसके बाद जो चलाजल पॉइंट पे जो ये आपके तीन सेल जो फ्यूज हुए, तीन न्यूक्लियस जो फ्यूज हुए थे आपस में, उन्हें हम कहते हैं एंटीपोडल, ठीक है। उसके बाद आपको क्या ये दो फ्री न्यूक्लियाई दिख रहे हैं जिसे हम कहते हैं पोलर न्यूक्लियाई। जो बड़ा वाला सेल है जिसके अंदर सब कुछ हो रहा है उसे बोलते हैं सेंट्रल सेल। और उसके बाद जो नीचे तीन, तीन नीचे भी थे, तीन ऊपर भी थे, ऊपर वालों को तो एंटीपोडल बोल दिया, नीचे वालों को क्या बोलोगे? तो नीचे वालों, नीचे वाले जो सेल है उसके अंदर एक सेल तो होता है एग सेल, ठीक है, एक सेल होता है एग सेल, और बाकी के दो होते हैं सिनर्जिड। कैसे होते हैं? सिनर्जिड। एंड then last में आता है फिलीफॉर्म अपैरेटस। क्लियर है मेरी बात बिल्कुल? ठीक है, चलिए शुरुआत करें यहाँ से। Observe the distribution of the cell inside the embryo sac. हम ऑब्जर्व कर चुके हैं और हम चीजों को समझ भी चुके हैं। Six of the eight nuclei are surrounded by cell wall. आठ न्यूक्लियस थे, दो फ्री थे और छह कवर थे। वही बताया गया है कि जो डिस्ट्रीब्यूशन है सेल का एम्ब्रियो सैक के अंदर, उसमें से छह न्यूक्लियाई जो हैं वो सेल वॉल से कनेक्टेड है, सेल वॉल से सराउंडेड है आपस में, उसके आसपास सेल वॉल है।
और जो आपका यहाँ पर बाकी के जो दो सेल हैं, जो फ्री सेल्स हैं, फ्री न्यूक्लियस हैं, वो अलग रहेंगे। द रिमेनिंग टू न्यूक्लियाई, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, पोलर न्यूक्लियाई। और ये सारा जो एग अपैरेटस वाली चीज़ है, जो सब कुछ हो रहा है, ये कहाँ हो रहा है, ये हो रहा है सेंट्रल सेल के अंदर, यानी कि मेन जो बड़ी वाली सेल है। क्लियर है मेरी बात बिल्कुल? So there is a characteristic distribution of the cell within the embryo sac, यानी कि एक सेल का प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन होता है within the embryo sac of the flower. ठीक है, the three cells are group together. जब तीन सेल एक साथ ग्रुप की जाती हैं, किस एंड पे, माइक्रोपाइलर एंड पे। ठीक है, अगर मैं इन्वर्टेड ना बनाकर सीधा बनाऊं तो ये माइक्रोपाइल एंड हो गया। यहाँ पर जो तीन आपस में क्या करेंगी, ग्रुप करेंगी, अपने एक, एक दूसरे के साथ ग्रुप में आएंगी, तो उन्हें हम बोलते हैं एग अपैरेटस, क्योंकि इनमें से बीच वाला जो स्ट्रक्चर है वो एग होता है, बाकी के दोनों क्या होते हैं, सिनर्जिड। ठीक है, the egg apparatus in turn consist of two synergid और एक egg cell. The synergids have special cellular thickenings at the micropylar tip. जो माइक्रोपाइलर टिप है, जिसको फिलीफॉर्म अपैरेटस बोलते हैं, यहाँ पर जो सिर्फ किसके पास होती है, सिनर्जिड्स के पास होती हैं, which play an important role in guiding the pollen tube into the synergid. जो आपका जो स्टिग्मा है, जो गाइनोशियम है, वो कुछ सिक्रीशन सिक्रीट करता है ताकि पता चल सके कि जो पोलन ग्रेन है वो इस तक पहुंच जाए। ठीक है, सो यहाँ पर जो आपका फिलीफॉर्म अपैरेटस है वो काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है in guiding the pollen tube into the synergid. ठीक है, three cells are at the chalazal end. अब तीन सेल जैसे कि हमें माइक्रोपाइलर एंड पे देखने को मिले थे, वैसे ही तीन सेल और टोटल आठ है ना, आठ न्यूक्लिएट है ना, तो उनमें से दो तो बिल्कुल फ्री हैं, उनको पोलर न्यूक्लियाई बोला। ऊपर वाले तीन को क्या बोल दिया, क्या बोल दिया ऊपर वाले तीन को, एग अपैरेटस। और नीचे वाले जो बेस वाले चलाजल पॉइंट वाले होते हैं उन्हें हमने यहाँ पे क्या बोला है, एंटीपोडल्स। ठीक है, the large central cell as mentioned earlier, जैसे कि पहले मैंने आपको बताया था, जो आपका बड़ा वाला सेंट्रल सेल है, ठीक है, बड़ा वाला जो सेल है उसे बोलते हैं सेंट्रल सेल। ठीक है, जिसके अंदर पोलर न्यूक्लियाई है, आ, आपके जो बाकी के सेल हैं ये है seven cell eight nucleate stage. क्या समझ में आ गई आप लोगों को? ठीक है, ओके, नहीं आई हो तो पूछ सकते हो। अ टिपिकल एंजियोस्पर्म एम्ब्रियो सैक, जो टिपिकल एंजियोस्पर्म होता है एम्ब्रियो सैक का, सॉरी एंजियोस्पर्म का जो एम्ब्रियो सैक होता है टिपिकली, उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है दैट एट मैच्योरिटी, मैच्योरिटी के टाइम पे वहाँ पे आठ न्यूक्लिएट होते हैं और सेवन सेल्ड स्टेज देखने को मिलती है। क्लियर है मेरी बात बिल्कुल? ठीक है, चलो एनसीईआरटी तो कंप्लीट हो गई, नोट्स एक बार पढ़ लेते हैं। एक और बात बताना चाहूंगी, जो आ, जो आपके स्टिग्मा होते हैं जिस पर पोलन ग्रेन आता है वो काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं और वो किसी और स्पीशीज़ के पोलन ग्रेन, क्योंकि पोलन ग्रेन तो कोई भी उड़ के आ सकते हैं, तो किसी और स्पीशीज़ के भी पोलन ग्रेन को वो एक्सेप्ट नहीं करती हैं। कौन नहीं करते हैं? स्टिग्मा एक्सेप्ट नहीं करते हैं। वो जानते हैं कि उनके पोलन ग्रेन कौन से हैं, उनकी स्पीशीज़ के पोलन ग्रेन कौन से हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए ये जानना कि स्टिग्मा कैसे कैसे पता लगाते हैं कि ये उसी का पोलन ग्रेन है या फिर किसी और का, ठीक है। तो ये क्या था, because of the secretion. So now the gynoecium, gynoecium represent करता है वही है, बस सेम है, बस नोट्स के अंदर है। तो gynoecium represent the female reproductive part of the flower. Monocarpellary कब बोलते हैं आप मुझे बताएँगे? मोनोकार्पलरी कब बोलते हैं? जब एक कार्पल प्रेजेंट हो। लेकिन अब जब एक से ज्यादा कार्पल प्रेजेंट हो तो वो क्या होता है? वो होता है मल्टी कार्पलरी कंडीशन, ठीक है। उसके बाद मल्टी कार्पलरी कंडीशन में भी दो कंडीशन होती हैं। अगर आपस में फ्यूज हो गए सारे कार्पल तो उसे बोलेंगे एपोकार्पस, सॉरी सिनकार्पस, और अगर फ्यूज नहीं है, अलग अलग है, तो उसे बोलेंगे एपोकार्पस। क्लियर है मेरी बात बिल्कुल? नाउ हर पिस्टल के पास होते हैं तीन चीजें, stigma, style, ovary. Stigma receive करती है पोलन ग्रेन को, स्टाइल इलोंगेट यानी कि एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है जो स्टिग्मा को ओवरी से कनेक्ट करता है। ओवरी क्या है? Ovary is the bulged basal part, जो नीचे का फूला हुआ हिस्सा होता है उसे हम ओवरी कहते हैं, जिसके पास प्लासेंटा होती है, जिस प्लासेंटा के अंदर क्या होगा, ओवेरियन लोक्यूल, ठीक है, which is located inside the, ये जो आपका प्लासेंटा है ये किसके अंदर प्रेजेंट होगा, आ, आपके ओवेरियन लोक्यूल के अंदर, ठीक है। The placenta contain the megasporangia और ओव्यूल। जो प्लासेंटा है उसके पास क्या होता है, मेगास्पोरेंजिया होता है या फिर ओव्यूल होता है, ठीक है। और मैंने आपको बता दिया है the arrangement of ovule is known as placentation, ठीक है। आपने डायग्राम तो ये ऑलरेडी पढ़ ही लिया है, ये डायग्राम भी आप पढ़ चुके हैं। चलिए चलते हैं मेगास्पोरेंजियम पर। The ovule is attach to the placenta by the funicle. सब जानते हैं कि ओव्यूल जो है वो किससे अटैच है, वो अटैच है प्लासेंटा से, किसकी मदद से, फ्यूनिकल की मदद से। जो जंक्शन होता है ओव्यूल का और फ्यूनिकल का उसे हम कहते हैं हीलियम, ठीक है। किसकी बात चल रही है यहाँ ध्यान रखना आपको, मेगास्पोरेंजियम, जहां पर मेगास्पोर बनेंगे, ठीक है। उसके बाद each ovule has two और मोर प्रोटेक्टिव लेयर। अब हर एक ओव्यूल के पास दो या दो से ज्यादा प्रोटेक्टिव लेयर होती हैं जिन्हें हम इंट्यूगमेंट कहते हैं, जो कि पूरा पार्ट कवर करते हैं ओव्यूल का एक्सेप्ट फॉर वन पार्ट। एक ऐसी ओपनिंग होती है जहां पे आ, ये जो इंट्यूगमेंट है, जो कवरिंग लेयर है, ये काम नहीं करती हैं, वो एंड को बोलते हैं माइक्रोपाइल। क्लियर है बिल्कुल। अब जो चलाजा वाला है इसके बारे में भी आप थोड़ा जान लें, ठीक है। The chalaza lying on the opposite side, micropyle जहां पर है उसके बिल्कुल अपोजिट चलाजा पोल होगा। कैसे डिसाइड करोगे ऊपर चलाजा होगा नीचे होगा? एंजियोस्पर्म में हमेशा इन्वर्टेड होता है, तो बेस पे क्या होगा, जो नीचे वाला हिस्सा है, तरे वाला हिस्सा है, वहां पर चलाजा पॉइंट होगा और ऊपर वाला होगा माइक्रोपाइल वाला हिस्सा, ठीक है। Nucellus is present within the integument. अब ये जो इंट्यूगमेंट्स हैं जो प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रही हैं, वही एक क्या, एक और उनका रोल होता है कि वो यहाँ पर न्यूसेलस जो है वो यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं इंट्यूगमेंट्स के अंदर ही और उनके पास होता है खाना। अब आप मुझसे पूछोगे मैम वो चार में से तीन क्यों डीजनरेट हो गए थे मेगास्पोर? क्योंकि बेटा ये जो खाना है लिमिटेड है और अगर सभी को बांटने लगे तो इनके पास खाना खत्म हो जाएगा और ये नहीं आगे बना पाएँगे, ठीक है मेरी बात बिल्कुल। Now the embryo sac और female gametophyte is located in the nucellus. जो एम्ब्रियो सैक हुआ, फीमेल गैमेटोफाइट हुआ, ये सब कहाँ?
एम्ब्रियोसैक और फीमेल गैमेटोफाइट एक ही बात है। ये सब कहाँ पर लोकेट करते हैं? न्यूसिलस के अंदर। अब आते हैं उस प्रोसेस की तरफ जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, मेगास्पोरोजेनेसिस। मेगास्पोरोजेनेसिस के अंदर क्या होता है? The formation of megaspore from the megaspore mother cell is known as megaspore, megasporogenesis. Clear है? Mega, megaspore mother cell is large, बड़ा होता है, and it contain a dense, dense cytoplasm, बहुत सारा साइटोप्लाज्म है उसके अंदर, and a prominent nucleus, nucleus भी है बिल्कुल सही वहां पर। It undergoes meiosis to produce four megaspore. ये क्या करता है? आ, जो आपका मेगास्पोर मदर सेल है वो मियोसिस करने के बाद क्या करता है? चार क्या बनाता है? मेगास्पोर बनाता है, जिनमें से द, आ, यहाँ पे लिखा हुआ है ना, ठीक है। अब उसने चार बना दिए, अब चार मेगास्पोर बनने का काम तो खत्म हो गया, मेगास्पोर बन गए, इसका मतलब मेगास्पोरोजेनेसिस हो चुकी। अब उसके आगे क्या होता है, वो आ जाएगा फीमेल गैमेटोफाइट में। तो ज्यादातर flowering plants जो होते हैं उनके अंदर सिर्फ एक ही मेगास्पोर फंक्शनल होता है, because बाकी के तीन डिजनरेट हो जाते हैं, मैं बता चुकी हूँ, राइट। उसके बाद while the other three degenerate, the single functional me-, uh, megaspore develops into female gametophyte. जो सिंगल फंक्शनल मेगास्पोर होता है, जो एक अकेला मेगास्पोर बचता है, वही यहाँ पर फंक्शनल होगा, जो आगे जाके डेवलप करेगा इन द फीमेल गैमेटोफाइट, जिसका नाम है embryo sac. This kind of development is called monosporic development. इस तरीके के डेवलपमेंट को बोला जाता है monosporic development. The nucleus of the functional megaspore, जो फंक्शनल मेगास्पोर है उसका जो न्यूक्लियस है वो डिवाइड करता है माइटोटिकली। कैसे? माइटोसिस करता है। जब पहले, पहले एक न्यूक्लियस था, ठीक है, ये आपका एक न्यूक्लियस है, आगे माइटोसिस होगा तो दो बन जाएंगे, आगे माइटोसिस होगा तो चार बनेंगे, फिर माइटोसिस होगा तो आठ बनेंगे। तो टोटल कितने माइटोसिस हुए? तीन। तो थ्री स्टेज याद रखना आप, ठीक है। उसके बाद अब ये जो आपके दो न्यूक्लियाई बन चुके हैं, ये आपका स्ट्रक्चर आपको देखने को मिल रहा है, इसके अंदर आपका एक न्यूक्लियाई है। अब ये दो न्यूक्लियाई, ये न्यूक्लियाई जो है वो दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है, क्योंकि आप जानते हैं उसे हम डिवाइड कर सकते हैं। तो न्यूक्लियस जो है वो दो पार्ट्स में डिवाइड हो चुका है और यहाँ पर बनेगी एक वैक्यूल। क्या बनेगी? वैक्यूल कैविटी बनेगी, जिसकी वजह से इन दोनों को जब इसका साइज बढ़ता जाएगा तो इन दोनों को ढकेल ढकेल के बिल्कुल अपोजिट एंड्स पर ले जाया जाएगा। क्लियर है मेरी बात? बिल्कुल। Forming two nucleate embryo sac, two more meiotic mitotic division ensue. देखो दो और माइटोटिक डिवीजन होती हैं, पहली तो आप देख चुके हो दो से चार, लेकिन उसके बाद दो और होती हैं जिसमें क्या बताया गया है, जिसमें बताया गया है सेकेंड माइटोटिक और थर्ड माइटोटिक। क्लियर मेरी बात? बिल्कुल। और फिर आता है it will lead to the formation of चार न्यूक्लिएट और आठ न्यूक्लिएट एम्ब्रियो सैक। ठीक है, जैसे ही आठ न्यूक्लिएट स्टेज बन जाएगी, एट न्यूक्लियस बन जाएंगे, जिनमें से दो न्यूक्लियस फ्री होंगे, तीन जो माइक्रोपाइलर एंड पे हैं वो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, और तीन जो कहाँ पर हैं, जो कहाँ पर हैं, चलाजल एंड पे हैं, उन्हें हम क्या बोलते हैं, बिल्कुल सही बोल रहे हो, जो चलाजल पॉइंट पर हैं, आपके जो सेल फ्यूज हुए हैं वो भी चलाजल पॉइंट पे होंगे, ठीक है। क्या मेरी बात बिल्कुल क्लियर हो गई? उन्हें हम क्या बोलते हैं? एंटीपोडल्स बोलते हैं। Now the cells the cell walls are laid down and typically arranged, ठीक है। टिपिकल फीमेल गैमेटोफाइट यानी कि फीमेल गैमेटोफाइट बन चुका है क्योंकि सेल वॉल जो है वो अरेंज हो चुकी है। Six of the eight nuclei get surrounded by the cell wall, ठीक है। आठ कितने होते हैं? आठ जो है न्यूक्लियाई, आठ क्योंकि टोटल आठ न्यूक्लियस हैं, उन आठ में से छह न्यूक्लियाई को कौन कवर कर लेता है? Cell wall. Cell wall connect cover कर लेती है, लेकिन जो बाकी के दो हैं वो फ्री रहते हैं, ठीक है। Situated below the egg apparatus in the large central cell. Polar nuclei क्या होता है? पोलर न्यूक्लिया क्या होता है? जो दो फ्री रह गए थे, ठीक है, और सेंट्रल सेल जो बड़ा वाला सेल जिसके अंदर ये सारी चीजें हो रही हैं। अब जो तीन, three of the six cells are placed, जो छह सेल आपके सेल वॉल के अंदर आ गए थे, सेल वॉल ने प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट कर लिया था उन्हें, उनमें से तीन तो ऊपर प्रेजेंट होते हैं जो, जो कि माइक्रोपाइलर एंड होता है, तो वहां पर दो सिनर्जिड देखने को मिलेंगी और एक एग सेल देखने को मिलेगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट। लेकिन जो नीचे वाला जो चलाजल पॉइंट पे आपको देखने को मिलेगा, आ, जो सेल्स का फंक्शन देखने को मिलेगा, तीन सेल आपको देखने को मिलेंगे, वो क्या होता है, उसे हम बोलते हैं यहाँ पर एंटीपोडल, ठीक है। The synergids have, अब सिनर्जिड्स के पास स्पेशल थिकनिंग होती है at the micropylar end, these are together called filiform apparatus. इनको एक साथ कैसा बोला जाता है? Filiform apparatus. It helps in the leading of the pollen tube into the synergid. जो फिलीफॉर्म अपैरेटस है ये इस तरीके का होता है। फिलीफॉर्म अपैरेटस जो है वो हेल्प करता है किसकी? पॉलन ट्यूब की कहाँ तक पहुंचने में? सिनर्जिड्स तक पहुंचने में, और सिनर्जिड्स आगे क्या पहुंचाएंगी? एग तक उसे पहुंचा देंगी। उसके बाद जो ये नीचे वाले चलाजल पॉइंट पे जो सेल प्रेजेंट थे उन्हें हम कहते हैं एंटीपोडल सेल। और लास्ट में क्या हो जाता है, डायग्राम याद आया कुछ? ये डायग्राम बनाया था, यहाँ पर तीन और यहाँ पर तीन, इनके पास अपना अपना न्यूक्लियस और यहाँ पर पोलर न्यूक्लियाई, ये थे पोलर न्यूक्लियाई, ठीक है। ये था बड़ा वाला सेंट्रल सेल, और ये छोटे छोटे दोनों माइक्रोपाइल एंड पे भी, चलाजल पॉइंट पे भी क्या छोटे छोटे तीन सेल के बने हुए सेल, ठीक है। तो अब यहाँ पे मुझे बताइए कि क्या पूछा गया है, सेवन सेल, तो क्या वहां पे सेवन सेल थे या सिक्स सेल थे? अरे तीन सेल ऊपर तीन सेल नीचे, छह सेल और एक बड़ा वाला सेल जिसके अंदर सब कुछ हो रहा है, तो seven cell eight nucleate. Maturity के टाइम पे एट न्यूक्लिएट का मतलब दो तो वो पोलर न्यूक्लियाई है, उनके पास भी तो न्यूक्लियस है, और छह कौन से, तीन ऊपर तीन नीचे, तो टोटल हो गए एट न्यूक्लिएट कंडीशन। समझ में आ गई डायग्राम, ये समझ में आ गया ना आप लोगों को? एंटीपोडल ये कौन सा है, चलाजल पॉइंट है, हमेशा इन्वर्टेड होता है एंजियोस्पर्म में, जो आपका एम्ब्रियोसैक यानी कि फीमेल गैमेटोफाइट जो है वो कैसा रहता है, वो अपोजिट रहता है, ठीक है, इन्वर्टेड रहता है, उल्टा लटका हुआ होता है, तो ये उल्टे को ही इन्होंने बताया है, ठीक है। जो आपके बेस वाले पॉइंट होते हैं उल्टे से, जैसे यहाँ पे अगर मैं ऐसे कनेक्ट कर दूं, कनेक्ट कर दूं तो ये आपका बेस है, ठीक है, ये क्या है, बेस, और ये अपर पोर्शन है। तो बेस में जो तीन सेल होती हैं उन्हें एंटीपोडल सेल बोलते हैं, फिर ये दो फ्री सेल हैं जिन्हें पोलर न्यूक्लियाई बोलते हैं, ये पूरा बड़ा सेल जिसके अंदर सब कुछ हो रहा है उसे सेंट्रल सेल बोलते हैं। यहाँ पर, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ये जो पोर्शन है ना, एक, एक होता है अकेला एग और बाकी के दो होते हैं सिनर्जिड, और पूरे को एक साथ बोलते हैं एग अपैरेटस। अब उसके बाद फिलीफॉर्म अपैरेटस भी आ गया। ये फिलीफॉर्म अपैरेटस हेल्प करते हैं क्या करने के लिए, फिलीफॉर्म अपैरेटस यहाँ पे हेल्प करेंगे पोलन ट्यूब को सिनर्जिड्स तक पहुंचाने के लिए। क्या मेरी बात क्लियर हो गई? सो गाइज यहाँ पर ना मैंने कंप्लीट कर लिया है गाइनोशियम भी। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हो, अदरवाइज उसके अलावा अगर आप लोगों को लगता है कि।